हेलो एवरीवन, मैं राजकुमार आप सभी का वेलकम करता हूं मेरे अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म Teacher Gyan में। दोस्तों, आज का अपना जो वीडियो है वो मैं एक बार पहले भी डाल चुका हूं, लेकिन उस समय बिल पूरा नहीं बन पा रहा था डेफर्ड सैलरी का, इस वजह से वहां पर उसको मंथली सैलरी प्रोसेस के आगे छोड़ दिया गया था। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस प्रकार से डेफर्ड जो अमाउंट था मार्च 2020 का, उसका आप बिल बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आप बने रहिए वीडियो पर और अपने शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले आपको बिल प्रोसेसिंग में आना है, बिल नंबर एलोकेशन, और यहाँ पर बिल एलोकेशन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों आप सेलेक्ट करेंगे सैलरी, क्योंकि वो आपकी रोकी हुई सैलरी थी। आ, बिल सब टाइप के अंदर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आप जो रेगुलर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप इसी रेगुलर को सिलेक्ट करेंगे। पेंशनर हैं तो भी यहाँ पर यही रहेगा। और जो प्रीवियस वीडियो था उसके अंदर सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी, यदि आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो देख लेंगे। यहाँ पर पे ईयर में आप 2020 सेलेक्ट करें कर देंगे, पे मंथ मार्च, और बिल नंबर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे अपने बिल रजिस्टर के अनुसार, मैनुअल जो भी चल रहा है आपका बिल नंबर। ग्रुप में आप वो ग्रुप सेलेक्ट करेंगे जिसमें आपको बिल नंबर एलोकेशन का कार्य करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं bill register detail added successfully. आप पॉपअप विंडो को ओके कर देंगे। आपका बिल नंबर एलोकेशन का जो कार्य है यहाँ पर पूर्ण हो चुका है। अभी आप आएंगे बिल प्रोसेसिंग में, इसके बाद में सैलरी प्रिपरेशन, और आप स्क्रॉल करते हुए आगे की तरफ आएंगे यहाँ सैलरी प्रिपरेशन में, तो आपको काफ़ी विंडो यहाँ प्रदर्शित हो रहे हैं, टैब्स आपको प्रदर्शित हो रहे हैं। इसके अंदर आप सेलेक्ट करेंगे मंथली सैलरी डेफरमेंट को, आप ओके कर देंगे इस टैब पर। यहाँ पर आप मंथ सेलेक्ट कर लेंगे मार्च। ईयर में दोस्तों ध्यान रखेंगे 2021 नहीं सेलेक्ट करें, आपको सेलेक्ट करना है 2020, क्योंकि ये मार्च 2020 का डेफर वेतन था। यहाँ पर यदि पार्शियल किसी एम्प्लॉय का आपको बनाना है तो चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप यहाँ इस चेकबॉक्स पर डायरेक्ट क्लिक कर देंगे यदि सारे एम्प्लॉय का आपको यहाँ पर बनाना है तो डेफर अमाउंट जो बिल है। इसके बाद में आप दोस्तों सिंपल दो टैब दिखाई दे रहे हैं, प्रोसेस और रीसेट। आप प्रोसेस पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों सैलरी प्रोसेस सक्सेसफुली, आप ओके कर देंगे। अभी दोस्तों इसके बाद में आपके जो प्रोसेस रहता है वो रहता है डॉक्यूमेंट अपलोड का। यदि आपकी ट्रेजरी आपसे डॉक्यूमेंट अपलोड करवाती है तो आप यहाँ पर ऑथराइजेशन में जाएंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट में, और आप यहाँ पर जो भी वित्त विभाग का आदेश जारी हुआ था डेफरमेंट सैलरी के लिए, आप वो ऑर्डर यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अदरवाइज दोस्तों आप यहाँ पर सिंपल आ जाएंगे फॉरवर्ड टू डीडीओ पर और क्लिक कर देंगे। यहाँ पर पे मंथ मार्च सेलेक्ट है, आप यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर देंगे 2020। टाइप के अंदर आप यहाँ पर सैलरी सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी ग्रुप में आपने बिल नंबर एलोकेशन का वर्क किया है, कार्य किया है।
इसके बाद में आप यहाँ पर जो भी चेक बॉक्स आपके आगे बना हुआ है बिल नंबर के सामने, आप इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ मैं बजट देख लेता हूँ, डिस्ट्रीब्यूशन। यहाँ पर आप अकॉर्डिंग बजट डिस्ट्रीब्यूशन फिल कर देंगे। इसके बाद में सबमिट टैब पर आप क्लिक कर देंगे। आप यहाँ ओके कर देंगे। अभी दोस्तों आप कर देंगे बिल को सिंपली फॉरवर्ड। आप देख सकते हैं बिल फॉरवर्ड सक्सेसफुली। आप विंडो को ओके कर देंगे। दोस्तों आपका बिल डीडीओ फॉरवर्ड हो चुका है। अभी आपको यहाँ पर रिपोर्ट्स डाउनलोड करनी रहती हैं, तो रिपोर्ट डाउनलोड करेंगे। इसके लिए आप salary reports, all salary report, year 2020, select month में आप मार्च सेलेक्ट करेंगे। यहाँ आप ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे ग्रुप नेम में। बिल नंबर आप यहाँ पर जो आपने अभी एलोकेट किया है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। रिपोर्ट टाइप आप आउटर, इनर और शेड्यूल तीनों यहाँ डाउनलोड कर लेंगे। मैं यहाँ सेव कर देता हूँ रिपोर्ट्स। अभी आप एक बार इनर चेक कर लेंगे, आप यहाँ देख लेंगे। Basic D A H R A N P S आपका यहाँ कट चुका है। बाकी आपको किसी प्रकार की कटौती यहाँ करनी नहीं है, क्योंकि आपका पहले जो बिल बना था वो पार्शियल बना था। आप इसको चेक कर लेंगे। इसके बाद का जो आपका नेक्स्ट प्रोसेस रहता है वो रहता है ई साइन का। तो इसके लिए आप, मैं यहाँ ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। एक मिनट के लिए मैं यहाँ पर बीच में वीडियो स्टॉप कर देता हूँ और मैं यहाँ इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है ओपन कर लेता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज ब्राउज़र को। इसके बाद में आप ऑथराइजेशन टैब पर आएंगे, डॉक्यूमेंट डिजिटल साइन, ईयर आप यहाँ 2020 सेलेक्ट कर लेंगे, मंथ आप मार्च सेलेक्ट करेंगे, बिल टाइप सैलरी, ग्रुप आप यहाँ वो ग्रुप सेलेक्ट करेंगे जिसमें आपने बिल नंबर एलोकेशन किया था। चेक बॉक्स पर आप सिंपल क्लिक करेंगे, sign by DSC, total files आप देख सकते हैं यहाँ थ्री आपको शो हो रही है। आप कर देंगे साइन फाइल, आप ओके कर देंगे। सर्टिफिकेट पिन आप यहाँ प्रोवाइड कर देंगे और एंटर कर देंगे या फिर लॉगिन कर देंगे। यहाँ पर आप वेट कर लेंगे 15 से 20 सेकंड के लिए, क्योंकि इतना समय और फाइल साइन होने में यहाँ पर लगता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, फाइल साइन सक्सेसफुली। आप पॉपअप विंडो को ओके कर देंगे। बिल पर डिजिटल साइन का जो वर्क था वो भी आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अभी आपका इस बिल के अंदर लास्ट प्रोसेस बचता है जो आपका रहता है ट्रेजरी फॉरवर्ड करना। तो आप यहाँ पर ऑथराइजेशन टैब पर जाएंगे, सबसे ऊपर देख सकते हैं बिल फॉरवर्ड टू ट्रेजरी, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार का विंडो आपके सामने ओपन होगा। मंथ आप मार्च रहने देंगे, ईयर आप 2021 की जगह 2020 कर देंगे, सैलरी, और यहाँ पर वो ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे जिसके अंदर आपने बिल नंबर एलोकेशन किया था। आप चेक बॉक्स क्लिक करेंगे और फॉरवर्ड टैब पर क्लिक कर देंगे।
देख सकते हैं दोस्तों बिल फॉरवर्ड सक्सेसफुली, आप पॉपअप विंडो को ओके कर देंगे। तो दोस्तों ये था अपना आज का वीडियो कि किस प्रकार से आप मार्च 2020 की जो डेफर सैलरी थी उसका आप बिल बना सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। यहाँ मैंने आपको बताया इस वीडियो में। आई होप आपको पूरा प्रोसेस क्लियर हो गया होगा। यदि इसके बाद भी किसी प्रकार की समस्या हो तो आप वीडियो पर कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर हर क्वेश्चन का आंसर दूंगा। तो दोस्तों यदि आप हैं चैनल पर नए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि कुछ इस प्रकार के इन्फॉर्मेशनल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। और यदि आपके कोई दोस्त या फिर आपके कोई परिचित या फिर कोई परिवारजन रीट की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए साइकोलॉजी मॉडल टेस्ट पेपर जो सीरीज़ है वो भी अपने चैनल पर अपन स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप उनके साथ में भी वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी अपने चैनल पर आ सकें और यहाँ पर अपनी तैयारी कर सकें, जांच कर सकें अपनी कि वो कहाँ चल रहे हैं, किस स्थिति में हैं। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।